Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग पहुँच गए हैं एट्थ क्लास के सेवन चैप्टर पर। यहाँ आपकी जो बुक चल रही है वह है hamara_rajasthan। ठीक है, आप लोगों को पढ़नी बहुत जरूरी है यदि आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो जहाँ आपका rajasthan का जीके पूछा जाता है। तो आपको लास्ट वीडियो में से चैप्टर सिक्स में से आप लोगों को एक क्वेश्चन का आंसर देना है और ध्यान से सुनिए उस क्वेश्चन को कि नक्की झील जो है वह कहाँ पर है, किस जिले में पड़ती है नक्की झील। ठीक है, आप लोग इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विकास योजनाएँ। तो देखिए चैप्टर जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में यदि क्वेश्चन आ जाता है तब आप लोग ये सोचते हो ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, तो क्वेश्चन तो इन बुक्स से ही पूछा जाता है। कोई भी विकास योजनाओं की यदि बात करें तो कहीं से भी बाहर से क्वेश्चन नहीं आता है, इन चैप्टर में से ही क्वेश्चन आता है। चाहे वो ग्रामीण विकास योजनाओं की बात कर लें हम, स्वास्थ्य संबंधी योजनाओं की बात कर लें, या फिर महिलाओं से संबंधित जो महिला सशक्तिकरण योजनाओं की बात कर लें, जो भी क्वेश्चन योजनाओं से संबंधित होता है, विकास योजनाओं से संबंधित, वो आपके इन बुक्स से ही पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। सरकार द्वारा जनता के हित के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, कृषि, उद्योग, आधारभूत संरचनाएँ, महिला, बालिका व दिव्यांगजन आदि के लिए कल्याणकारी कार्य किए जाते हैं। राज्य सरकार केंद्र सरकार के साथ मिलकर इन योजनाओं को, कार्यक्रमों को संचालित करती है। सरकार द्वारा संचालित कार्यक्रमों एवं योजनाओं द्वारा ही राज्य का चहुमुखी विकास संभव है। बहुत सारी योजनाएँ जहाँ पर राज्य सरकार का ही रोल रहता है और बहुत सारी योजनाएँ जो कि राज्य सरकार केंद्र सरकार के साथ मिलकर करती है। तो ये सभी योजनाएँ जिससे कि यहाँ के राज्य के जो नागरिक हैं उनको फायदा हो सके, उनको भरपूर स्वास्थ्य संबंधी, कृषि संबंधी, महिला सशक्तिकरण संबंधी, ग्रामीण विकास संबंधी ये सभी सुविधाएँ मिल सके। सरकार द्वारा संचालित योजनाओं में कृषि संबंधी, स्वास्थ्य संबंधी, महिला सशक्तिकरण संबंधी, ग्रामीण विकास संबंधी एवं आर्थिक योजना, आर्थिक क्षेत्र की योजनाएँ प्रमुख हैं, जिनका अध्ययन हम इस पाठ में करने वाले हैं। तो सबसे पहले है कृषि संबंधी योजनाएँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर योजना या कार्यक्रम का नाम है और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, क्यों ये योजना जो है वो लागू की गई। कृषि कल्याण कोष, किसानों को उत्पाद का उचित मूल्य प्रदान करना। तो इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है कृषि कल्याण कोष का, कि किसानों को उत्पाद का उचित मूल्य प्रदान हो सके।
राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, तो यहाँ खाद्य की बात हो रही है, यानी गेहूँ और दालों की उन्नत किस्मों का उत्पादन इसका मुख्य उद्देश्य है। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, कृषि और संबंधित क्षेत्रों में वृद्धि दर को बढ़ाना, कि कृषि में जो भी उपज होता है, जो भी उत्पादन होता है, उसका विकास करना, उसकी वृद्धि दर और भी अत्यधिक बढ़ाना, तो इस योजना का, इस कार्यक्रम का उद्देश्य है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का उद्देश्य है फसलों को उन्नत बनाने के लिए सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध कराना। एक कीवर्ड जो है वो आप पकड़ लें यहाँ पर, ठीक है। यहाँ देखिए कृषि कल्याण कोष, कोष की बात हो रही है, यानी यहाँ पर मूल्य की बात हो रही है कि उत्पाद का उचित मूल्य किसानों को मिल सके। यहाँ खाद्य सुरक्षा की बात हो रही है तो खाद्य में गेहूँ आ जाएगा, खाने की चीजें आ जाएँगी, दालें आ जाएँगी, इनका क्या है उत्पादन। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, तो कृषि विकास, कृषि का विकास करना कैसे, जहाँ पर कृषि और उससे संबंधित जो क्षेत्र हैं इनको बढ़ावा देना। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, तो यहाँ पर कीवर्ड पकड़िए सिंचाई है, तो यानी फसलों को उन्नत बनाने के लिए सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध कराना, ठीक है। तो एक एक कीवर्ड जो है वो पकड़ेंगे यदि आप, तो आपको ये याद हो जाएँगे कि इनका जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है। तो हालाँकि ये सभी कृषि संबंधी योजनाएँ ही हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, फसलों का बीमा करके किसानों को राहत देना, तो यहाँ पर बीमा से संबंधित जो है इसका उद्देश्य है कि किसानों को फसलों का बीमा करके उनको राहत पहुंचाना। राष्ट्रीय आयुष मिशन, औषधीय पौधों की खेती को प्रोत्साहन तथा दवाओं के लिए कच्चे पदार्थों की उपलब्धता को सहज बनाना राष्ट्रीय आयुष मिशन का मुख्य उद्देश्य है। किसान कलेवा योजना, किसानों को गुणवत्ता युक्त आहार, अब कलेवा क्या है, आहार ही है, आहार पाने के लिए आर्थिक सहायता देना। राज, राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना, कृषि या कृषि व्यापार के लिए व्यापारियों या कृषि श्रमिकों एवं मजदूरों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराना, ठीक है। तो यहाँ पर कृषि से संबंधित सभी जो हैं वो आपको वर्ड पकड़ लेंगे तो आपको पता लग जाएगा ये कृषि संबंधी योजनाएँ हैं। यदि एग्जाम में चार ऑप्शन आ जाते हैं, वहाँ पर बीच में एक आ जाए राष्ट्रीय आयुष मिशन, कैसे पहचानोगे इसे, तो याद रखना ये कृषि संबंधी योजना है, ठीक है। बाकी में तो आप लोग ध्यान में रख पाओगे कि सभी में जो है कृषि वर्ड, फसल वर्ड और सिंचाई शब्द जो आया है तो इससे समझ जाएँगे कि ये कृषि संबंधी योजनाएँ हैं।
नेक्स्ट देखिए, आर्थिक क्षेत्र की योजनाएँ। भामाशाह रोजगार सृजन योजना, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य महिलाओं के बारे में तो आप जानते हैं कि भामाशाह रोजगार योजना जो है वो महिलाओं से संबंधित है। इसके अलावा यह युवा शिक्षित बेरोजगारों, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांगजनों को स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराना, ठीक है, जो भी कमजोर हैं उनको रोजगार उपलब्ध कराना भामाशाह रोजगार सृजन योजना का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट देखिए, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। तो यहाँ ग्रामीण क्षेत्र में जो युवा हैं उनको क्या करना, गरीबी का निराकरण करने के लिए उनको रोजगार देना। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना, शिक्षित युवाओं को दो वर्ष की अवधि के लिए बेरोजगारी भत्ता प्रदान करना, ठीक है, यह मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के अंतर्गत है। इसका उद्देश्य है बेरोजगारी भत्ता देना, जो भी शिक्षित युवा हैं, जो पढ़ाई पूरी कर चुके हैं और जिनका अभी सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो उन्हें दो वर्ष की अवधि के लिए बेरोजगारी भत्ता प्रदान करना। भामाशाह योजना, वित्तीय एवं गैर वित्तीय लाभों को सीधे जरूरतमंदों तक पहुंचाना। नेक्स्ट देखिए, स्वास्थ्य संबंधी योजनाएँ। तो स्वास्थ्य संबंधी जो योजनाएँ जो हैं वह भी सरकार द्वारा संचालित योजनाओं के अंतर्गत आती है। तो इसमें देखिए कौन-कौन सी योजनाएँ हैं। Rajasthan जननी शिशु सुरक्षा योजना, तो यहाँ पर माँ और बच्चा, इसकी जो सुरक्षा है उसके बारे में सोचा गया है। तो इसका मुख्य उद्देश्य मातृ एवं शिशु मृत्यु दर को कम करना। अगला देखिए आशा सहयोगिनी। तो आप लोगों ने जब वैकेंसी निकलती है आंगनवाड़ी में तो आप लोगों ने न्यूज़पेपर में, नेट पर देखा होगा कि आशा सहयोगिनी इनकी जो है वैकेंसी निकल रही है। तो देखिए ये स्वास्थ्य संबंधी योजनाओं में ये एक कार्यक्रम का नाम है जिसका उद्देश्य होता है कि जो गर्भवती महिलाएँ होती हैं उनका सुरक्षित जो डिलीवरी है वह हो सके, प्रसव हो सके, स्वास्थ्य की देखभाल हो सके, उनकी घर पर पोषण और पोषण सहायक सेवा उपलब्ध कराना इस योजना का उद्देश्य है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करते हुए न्याय संगत, सस्ती एवं गुणवत्ता युक्त स्वास्थ्य सेवाओं को सार्वभौमिक बनाना। तो यहाँ पर क्या पता लग रहा है? यहाँ पर पता लग रहा है कि ये स्वास्थ्य मिशन है, जहाँ गांवों में भी और शहरों में भी दोनों क्षेत्रों में ही स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करना। जननी एक्सप्रेस, गर्भवती महिलाओं एवं नवजात शिशुओं को चिकित्सा संस्थानों तक लाना एवं घर से ले जाना। तो यहाँ नाम से आप देख पा रहे हो जननी एक्सप्रेस, यानी कि वो माँ और जो नवजात शिशु है उसको अस्पताल से घर तक सुरक्षित ले जाना।
आयुष्मान भारत, तो ये तो आप लोगों ने काफी सुना होगा। इसका मुख्य उद्देश्य है कि सरकारी एवं निजी अस्पतालों में सामाजिक एवं आर्थिक रूप से पिछड़ी जातियों को कैशलेस इलाज उपलब्ध कराना, यानी फ्री में इनका इलाज जो है वो हो सके। जो भी आर्थिक रूप से पिछड़ी जातियाँ हैं, जिनकर जिन पर जिन लोगों के पास जो है वो पैसों का अभाव है, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल हो। नेक्स्ट देखिए, मुख्यमंत्री निशुल्क दवा योजना एवं मुख्यमंत्री निशुल्क जांच योजना। सर्वाधिक उपयोग में आने वाली दवा राज्य के सभी चिकित्सा संस्थानों में निशुल्क उपलब्ध कराना एवं यहाँ बीमारियों की निशुल्क जांच कराना। तो देखिए, ये तो बिल्कुल सही बात है कि rajasthan में यदि हम देखें अन्य राज्यों की तुलना में, तो यहाँ पर जो है जो भी आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं उनको भरपूर मात्रा में यहाँ स्वास्थ्य संबंधी योजनाएँ मिल रही हैं, ठीक है। लेकिन यदि बात करें यहाँ कृषि संबंधी योजनाओं के बारे में, तो 50% जो है वही सुविधाएँ जो है वह किसानों तक आ पाती हैं, बाकी जो है वह वहीं पर रह जाती हैं। तो ये सब आप लोग भी जानते हैं क्यों रह जाती है। लेकिन स्वास्थ्य संबंधी योजनाएँ जो हैं वो यहाँ पर बहुत अच्छे से सुचारू रूप से कार्य कर रही हैं। नेक्स्ट देखें, महिला सशक्तिकरण संबंधी योजना, जहाँ पर महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए महिलाओं को जो है वह इकट्ठा करने की योजना जो है दिमाग में यदि आए तो वहाँ महिला सशक्तिकरण संबंधी बहुत सारी योजनाएँ चल रही हैं, जिसमें सबसे पहले बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, क्योंकि rajasthan में यदि हम देखें तो यहाँ पर जो छोटी बच्चियाँ होती हैं उनको पैदा होते ही मार दिया जाता है, ठीक है, और उसकी वजह जो है वो कई होती हैं। तो इसका जो मुख्य उद्देश्य है वह ये है कि बेटी को बचाना है और बेटी को पढ़ाना है। कन्या भ्रूण हत्या रोकना, यानी कि गर्भवती महिला जो है वह बच्चे को जन्म देगी या बच्ची को जन्म देगी, तो इसका जो है पहले से ही जो है पता लगाना। तो अगर पता लग जाता है कि लड़की है तो वहां पर कन्या भ्रूण जो है उसको मार दिया जाता है, ठीक है। तो इसको रोकना और बालिका शिक्षा को प्रोत्साहन देना, जिससे कि लड़कियां जो हैं वह ज्यादा से ज्यादा पढ़ सकें। देखिए, महात्मा गांधी जो है वह भी ये बात जो है कहते हैं, वो बिल्कुल सही है कि यदि आप एक लड़के को पढ़ाओगे तो इसका मतलब आपने एक को शिक्षित किया है, लेकिन आप यदि एक लड़की को पढ़ाते हो तो ये समझो आपने पूरे परिवार को ही शिक्षित कर दिया है, ठीक है। स्वावलंबन योजना, गरीब महिलाओं, विधवा, परित्यक्ता और ग्रामीण महिलाओं के जीवन स्तर में सुधार करना, तो ये स्वावलंबन योजना का उद्देश्य है। साझा अभियान, बाल विवाह से मुक्ति प्राप्त करना।
नेक्स्ट देखिए, गरिमा बालिका संरक्षण एवं सम्मान योजना, बालिका संरक्षण में संलग्न व्यक्तियों एवं संगठनों को सम्मानित करना। जो भी बालिका जो उनका संरक्षण करे तो उनका सम्मान करना, उन व्यक्तियों का, उन संस्थाओं का, जिससे कि और भी ज़्यादा आगे लोगों को प्रोत्साहन मिल सके उन लोगों को देखते हुए और वो लोग महिला सशक्तिकरण योजनाओं में अच्छे तरीके से भागीदारी निभाएँ। मुख्यमंत्री राजश्री योजना, तो इसमें लड़कियों की जो शिक्षा है, स्वास्थ्य की स्थिति है, उसमें सुधार करना मुख्यमंत्री राजश्री योजना का मुख्य उद्देश्य है। तो ये सभी महिला सशक्तिकरण की संबंधी योजनाएँ हैं। I am शक्ति फंड, महिला स्वयं सहायता समूह को आर्थिक सहायता प्रदान कर महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना। इनमें जो ध्यान रखने वाली बात जो है वो एक यही रहती है कि एग्जामिनर जो है वो ऐसे जो है यहाँ से पूछ सकता है कि बताइए साझा अभियान जो है वह योजना जो है वह किससे संबंधित है, ठीक है, स्वास्थ्य से संबंधित है या महिला सशक्तिकरण से संबंधित है, या ग्रामीण विकास से संबंधित है या कृषि क्षेत्र से संबंधित है। ऐसे क्वेश्चन जो है यहाँ पर बन जाता है। तो ये जो है महिला सशक्तिकरण संबंधी एक योजना है। तो इस चैप्टर में आपको योजना जो है वही पढ़ने को मिलेंगी। ग्रामीण विकास की योजनाएँ देखिए, मुख्यमंत्री आदर्श ग्राम पंचायत योजना, चयनित गांवों में कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण के साथ साथ लोकतांत्रिक मूल्यों का विकास करना। स्वच्छ भारत अभियान बहुत ज्यादा चला हुआ है। स्वच्छता हेतु देश को खुला शौच मुक्त बनाना, कचरे का संग्रहण और निस्तारण आदि। तो आपने देखा भी है कि घर घर के आगे जो है वह जो कचरे की जो गाड़ी होती है वह भी पहुँचती है ताकि जो rajasthan है वह पूरी तरह से स्वच्छ हो सके। अटल भूजल योजना, सामुदायिक सहयोग के माध्यम से भूजल प्रबंध में सुधार लाना। नेक्स्ट देखिए, स्पेशल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, विशेष क्षेत्रों में जैसे मेवात, डांग, मगरा, सीमांत क्षेत्रों का विकास करना, जहां पर बिल्कुल विकास नहीं हुआ है उन क्षेत्रों में अत्यधिक विकास करना इसका उद्देश्य है स्पेशल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम का। नेक्स्ट देखिए मनरेगा। मनरेगा जो हमें पता है रोजगार से संबंधित है, यहाँ से प्रश्न जो है वो देखिए एग्जाम में पूछा भी गया है कई बार। पहले तो देखिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना या मनरेगा एक ही बात है। यहाँ देखिए एक बार एक क्वेश्चन जो है वह किसी बच्चे ने मुझसे पूछा था कि ग्रामीण परिवारों को वर्ष में न्यूनतम कितने दिन का रोजगार जो है उपलब्ध कराना ये मनरेगा का उद्देश्य है। तो देख लीजिए यहाँ सौ दिन का रोजगार उपलब्ध कराना, ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है, कम से कम सौ दिन जो है उसको काम मिले। प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण क्षेत्रों में पक्के मकान जो है वो उपलब्ध कराना। ग्रामीण गौरव पथ, या पथ यानी कि रास्ता। तो ग्रामीण सड़कों को मेगा हाईवे से जोड़ना इसका मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण गौरव पथ का। उसी के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना भी चलाई गई। ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों का विकास करना, वहीं ग्रामीण क्षेत्रों को शहरी जो सड़कें हैं उनसे जोड़ना। इन योजनाओं के अलावा ग्रामीण गैर कृषि विकास अभिकरण, rajasthan राज्य औद्योगिक विकास एवं निवेश निगम रीको, rajasthan लघु उद्योग निगम लिमिटेड राजसीको औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए कार्य कर रहे हैं। तो ये जो फुल फॉर्म है इन्हें भी आप ध्यान में रख लें। rajasthan राज्य औद्योगिक विकास एवं निवेश निगम यानी रीको और rajasthan लघु उद्योग निगम लिमिटेड यानी राजसीको औद्योगिक क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए कार्य कर रहे हैं। कहाँ पर? ग्रामीण क्षेत्रों में। इसी तरह शिक्षा के क्षेत्र में निःशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण योजना, विद्यार्थी सुरक्षा दुर्घटना बीमा योजना, गार्गी पुरस्कार, निःशुल्क साइकिल वितरण योजना, लैपटॉप वितरण योजना, मुख्यमंत्री हमारी बेटी योजना, अक्षय पेटिका योजना भी संचालित हो रही है। तो कई योजनाएँ जो है वो संचालित हो रही हैं। अब इनका फायदा जो है वह आम जन को मिल रहा है या नहीं, ये हम सभी जानते हैं। समाज के कमजोर एवं उपेक्षित वर्गों के सर्वांगीण विकास के लिए राज्य सरकार द्वारा विशेष ध्यान दिया जाता रहा है। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अनुप्रति योजना, उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना, विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना, सहयोग एवं उपहार योजना, वृद्धावस्था पेंशन योजना, मुख्यमंत्री एकल नारी पेंशन योजना, मुख्यमंत्री विशेष योग्य जन सम्मान पेंशन योजना को क्रियान्वित किया जा रहा है, जो कि समझा समाज में जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, जैसे वृद्ध, जो वृद्ध हैं, इसके अलावा जो नारियाँ अकेली रह रही हैं, जो विधवाएँ हैं, इनको इस योजना के अंतर्गत जो है वो यहाँ पर राज्य सरकार द्वारा विशेष ध्यान दिया जा रहा है। राज्य की लोक कल्याणकारी योजनाओं का लाभ आमजन को सरलता, सुगमता एवं पारदर्शी रूप से पहुँचे, इसके लिए rajasthan जन आधार योजना 2019 प्रारंभ की गई, जिसके तहत प्रदेश के निवासी परिवारों को जन आधार कार्ड प्राप्त होगा। तो rajasthan जन आधार योजना 2019 क्यों प्रारंभ की गई है? जिससे कि प्रदेश के निवासी परिवारों को जन आधार कार्ड प्राप्त हो सके। इस कार्ड को सरकारी योजनाओं एवं सुविधाओं के लाभ लेने तथा पहचान एवं पते के प्रमाण के लिए भी काम में लिया जा सकेगा। तो कितना ये कारगर है, देखिए इसके बारे में मैं आप लोगों से बहुत बोल सकती हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर किसी भी तरह से जो है वो आलोचना जो है वो किसी की नहीं करती हूँ, क्योंकि हम यहाँ पर केवल अपने एग्जाम के लिए ये चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक है, और किसी की आलोचना करना उसमें हमारा कोई भी फायदा नहीं है। तो हमें केवल यही याद रखना है कि कौन सी योजना जो है किससे संबंधित है और इसका क्या उद्देश्य है। सतत विकास गोल 2000 2030। संयुक्त राष्ट्र, अब देखिए ये शब्द जो है वो आ जाए तो आप भी सतत विकास गोल 2030 की तरह जो है वो घूम जाएँगे गोल गोल। उसका रीजन क्या है, हमने, हमें तो ये पता ही नहीं है कि ये कहाँ से आ गया एग्जाम में, क्योंकि हमने एट्थ क्लास का जो है सेवन चैप्टर पढ़ा ही नहीं। यदि हम पढ़ लेते तो हमें ये भी पता चल जाता। संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों द्वारा 2015 में सतत विकास एजेंडा अपनाया गया और इस कार्य योजना का मुख्य लक्ष्य उद्देश्य क्या है? गरीबों को सभी रूप एवं सभी जगहों से समाप्त करना। इस एजेंडे के द्वारा 17 लक्ष्यों का चयन किया गया, जिन्हें 2030 तक पाने का लक्ष्य रखा गया। इसका मतलब ये नहीं है गरीबों को ही समाप्त कर देना, इसका मतलब ये है गरीबों को सभी रूप एवं सभी जगहों से, यानी कि वो गरीब ना रहे, ठीक है, तो ये प्रयास करना। तो 2030 तक पाने का लक्ष्य जो है वो रखा गया है सतत विकास गोल 2030 योजना के अंतर्गत। तो यहाँ 17 लक्ष्य जो है वो रखे गए हैं। तो कौन-कौन से हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो गरीबी का अंत कर दो, ठीक है, भुखमरी समाप्त करना, अच्छा स्वास्थ्य जीवन स्तर, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, लैंगिक समानता, शुद्ध जल एवं स्वच्छता। तो क्या हम इन सभी चीजों को नहीं जानते हैं? इन सभी चीजों को जानते हैं। ये भी जानते हैं कि गरीबी का अंत कैसे होगा। गरीबी का अंत हो सकता है यदि रोजगार के साधन जो है वो मिल सके, हर व्यक्ति को काम मिल सके, जिससे गरीबी खुद ही उसका अंत हो जाएगा। भूखमरी समाप्त करना, वही बात आ गई कि गरीबी का अंत हो गया तो भूखमरी समाप्त हो जाएगी, स्वास्थ्य जो है अच्छा हो जाएगा, जीवन स्तर जो है वह भी सही हो जाएगा, शिक्षा जो है गुणवत्तापूर्ण मिल सकेगी। ये भी वहीं पर आकर टिकती है ये बात कि रोजगार मिलेगा तो जो व्यक्ति है उसकी धन की पूर्ति होगी, भुखमरी उसकी समाप्त हो जाएगी, अपने बच्चों को वह उचित शिक्षा जो है वह उपलब्ध करा पाएगा, लैंगिक समानता आ जाएगी, ठीक है, लड़का लड़की जो है वो समान है, इस तरीके से जो है वह देखने लगेगा। शुद्ध जल एवं स्वच्छता, ये भी उद्देश्य है। 2030 तक ये सभी कार्य जो है पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। किफायती एवं स्वच्छ ऊर्जा, सम्मानजनक कार्य और आर्थिक विकास, उद्योग, नवाचार, बुनियादी ढांचों का विकास, असमानता में कमी, संधारणीय शहर एवं समुदाय, सतत उपभोग एवं उत्पादन, यानी लगातार जो है वो उपभोग हो सके और उत्पादन भी हो सके, जलवायु परिवर्तन, पानी में जीवन, भूमि पर जीवन, शांति, न्याय और सुदृढ़ संस्थान, लक्ष्य प्राप्ति में सामूहिक भागीदारी। तो ये सभी चीजें जो हैं वो देखने में, पढ़ने में बहुत ही आसान लगती हैं और अच्छी भी लगती हैं। और देश में चाहे वो राज्य हो चाहे केंद्र सरकार हो, सभी जो हैं इन चीजों को लिख देते हैं, ठीक है। हालाँकि मेरा कई बार मन करता है कि इनके बारे में जो है वो बहुत सारी चीजें बोली जाएँ।
लेकिन फिर भी जो है वो नहीं बोलना ही सही है, इतना ही काफ़ी है कि आप भी बड़े हो, ठीक है, और आप भी मेरे बहन भाई जैसे ही हो, बराबर ही हो, और कुछ जो हैं वो मेरे से छोटे होंगे और कुछ मुझसे बड़े भी होंगे। सभी जानते हैं इन चीज़ों के बारे में कि कुछ चीज़ें जो हैं वो केवल लिखी हुई हैं, इनके ऊपर जो है कोई भी कार्य सुचारू रूप से नहीं हो पा रहा है, ठीक है। सरकार जो है वह एक गाइडलाइन जारी जरूर कर देती है, लेकिन कितना उसके ऊपर काम होता है तो ये हम जानते हैं। तो सबसे पहले तो ज़रूरत है रोजगार की। यदि रोजगार उपलब्ध करा दिए जाएं तो ये सत्रह जो उद्देश्य हैं, जो लक्ष्य रखा गया है, ये खुद ही पूरा हो जाएगा। इन विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में हमारे गांव भी विशेष प्रयास कर रहे हैं। तो ये चैप्टर जो है वो complete होता है। शब्दावली देखिए, सतत का अर्थ होता है लगातार यानी निरंतर, सृजन यानी कि किसी चीज का सृजन करना, निर्माण करना, संबल यानी सहारा। तो चलिए क्वेश्चन आंसर अब हम देखेंगे फटाफट से। सतत विकास लक्ष्य में कितने लक्ष्य सम्मिलित हैं? ठीक है, एग्जाम के दृष्टिकोण से हमें ये लक्ष्य जो है वो बताने हैं, कितने हैं? सत्रह लक्ष्य रखे गए हैं। आयुष्मान भारत का संबंध किस क्षेत्र से है? तो मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आयुष्मान वर्ड आ जाएगा तो आप क्या ध्यान में रखोगे कि ये तो स्वास्थ्य संबंधी योजना है, ठीक है। आयुष्मान, आयुष्मान भव जो आशीर्वाद देते हैं, तो क्यों देते हैं? ताकि तुम्हारा स्वास्थ्य सही रहे और तुम्हारा जीवन जो है वह उज्जवल हो। तो ये कब हो सकता है? जब व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा होगा। तो ऐसे आप ये ध्यान रख पाएंगे। नेक्स्ट देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। डैश कार्यक्रम के अंतर्गत कन्या भ्रूण हत्या रोकना, बालिका शिक्षा प्रोत्साहन का उद्देश्य रखा गया है। तो हमने महिला सशक्तिकरण संबंधी योजना पढ़ी थी जिसमें बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है। तो बेटी को बचाएंगे और बेटी को ही पढ़ाएंगे। तो यहाँ पर कन्या भ्रूण हत्या को रोकेंगे तो बेटी बच जाएगी और बालिका को शिक्षा देंगे तो बेटी पढ़ जाएगी, ठीक है। तो इसका उद्देश्य था। सरकारी एवं निजी अस्पतालों में कैशलेस इलाज हेतु डैश योजना प्रारंभ की गई है। तो यहाँ स्वास्थ्य संबंधी योजना जो है उससे संबंधित है ये लाइन कि सरकारी यानी गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल में बिल्कुल फ्री में इलाज जो है वह हो सके। तो ये हमने जो है कहाँ पर पढ़ा था? आयुष्मान भारत, ठीक है, उसमें पढ़ा था, ठीक है। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, rajasthan जननी शिशु सुरक्षा योजना का उद्देश्य बताइए। तो यहाँ पर जननी है, शिशु है, तो इन दोनों की सुरक्षा का ध्यान रखना ही rajasthan जननी शिशु सुरक्षा योजना का उद्देश्य है।
ठीक है, जिससे कि माता भी बच सके और बच्चा भी बच सके और दोनों की मृत्यु दर जो है वह कम हो जाए। Rajasthan में चलने वाली आर्थिक क्षेत्र की दो योजनाओं के नाम लिखिए। तो आर्थिक योजनाएँ जो हमने पढ़ी थी, जिसमें हमने भामाशाह रोजगार योजना देखी थी और उसके बाद हमने मुख्यमंत्री युवा संबल योजना देखी थी, ठीक है, फिर हमने पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो ग्रामीण कौशल योजना है वह पढ़ी थी। तो आप ये ध्यान में रखें। लघु उत्तरात्मक प्रश्न, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए चलाई जाने वाली योजनाओं का विवरण कीजिए। तो वहाँ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान हो गया, मुख्यमंत्री राष्ट्रीय योजना हो गया, बालिका संरक्षण योजना हो गई। सतत विकास गोल 2030 को समझाइए। तो ये मैंने आपको बताया कि इसमें 17 जो उद्देश्य है, इसका लक्ष्य जो है वो रखा गया, ठीक है। 2030 तक जो है ये सब पाने का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें गरीबी का अंत करेंगे, भूखमरी समाप्त कर देंगे और शिक्षा दे देंगे। उसके बाद लड़का लड़की जो उसमें कोई भेदभाव नहीं रखेंगे, समानता करेंगे, असमानता जो कमी है उस, उसको हटाएँगे, जलवायु जो है उसमें परिवर्तन करेंगे, पानी की सुविधा, भूमि पर जो है अच्छे तरीके से रहने की सुविधा, शांति, न्याय की व्यवस्था, ये सब जो है उन सत्रह जो लक्ष्य हैं वो निर्धारित किए गए हैं कि ये 2030 तक जो है इनको पूरा किया जाएगा। तो ये चैप्टर जो है वो अच्छे से complete होता है। आप लोग इन विकास योजनाओं को पढ़िएगा। इस चैप्टर को तो आप दो या तीन बार पढ़िएगा। तो धीरे धीरे करके हमने जो है यहाँ पर सात चैप्टर complete कर लिए हैं, ठीक है। उसके बाद आपके आठ, नौ और दस, तीन चैप्टर और बचेंगे और आपकी एट्थ क्लास पूरी हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.